नमस्ते बच्चों, मैं Ms.Prachee Gupta कक्षा छः की गणित की क्लास में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज से हम तीसरा चैप्टर कक्षा छः की गणित का शुरू कर रहे हैं, जिसका नाम है पूर्णांक यानी पूर्ण अंक। इसे हम इंग्लिश में INTEGERS कहते हैं। हमने अभी तक पढ़ा है कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आगे तक जितनी भी संख्याएं हैं ये प्राकृतिक संख्याएं हैं। जब हम इन्हीं संख्याओं में शून्य को भी मिला लेते हैं तो ये पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं। अब पूर्ण अंक या पूर्णांक क्या होते हैं ये देखते हैं। हमेशा ही संख्याएं ज़ीरो से लेके आगे तक चलती हैं, लेकिन कई बार हमें माइनस में भी संख्याएं लिखनी पड़ती हैं। क्यों लिखनी पड़ती हैं? देखिए हम समझाते हैं। मान लीजिए दो बच्चे हैं, एक का नाम राम है और दूसरा सीता, ठीक है। अगर वो एक पॉइंट ज़ीरो से चलना शुरू करें तो राम ज़ीरो से दाईं तरफ चल रहा है और वो चलते चलते पॉइंट सिक्स तक पहुंचा, ठीक है। इसी पॉइंट से अगर सीता राम की विपरीत दिशा में, दूसरी दिशा में चलना शुरू करेगी तो वो चलते चलते पॉइंट सिक्स पे पहुंची। जब राम ज़ीरो से दाहिनी तरफ चल रहा है तो हमने इस संख्या रेखा के आधार पर कहा कि राम छः बिंदु तक चला, या अगर हम इसको मीटर मान लें या किलोमीटर मान लें इस दूरी को, तो हम उसे कहेंगे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः किलोमीटर की दूरी तक राम चला। यही हम इसके पीछे भी करेंगे। हम सीता को कैसे बताएंगे कि वो उसी बिंदु से राम की विपरीत दिशा में कितनी दूर चली। तो जब हमें किन्हीं संख्याओं की विपरीत संख्याएं, संगत संख्याएं लेनी होती हैं, तब हम उन्हें माइनस में लिखते हैं। ज़ीरो से दाईं तरफ प्लस में जाती है या धनात्मक होती है, और ज़ीरो से बाईं तरफ ऋणात्मक या माइनस में होती है। तो इसके बाद भी नंबर वन ही आएगा, लेकिन वो माइनस वन होगा। अगला पॉइंट माइनस टू, फिर minus three, minus four, minus five और माइनस सिक्स। इसका मतलब है कि जो राम है वो शून्य से धनात्मक दूरी प्लस सिक्स की कवर की उसने, और सीता ने माइनस सिक्स की दूरी कवर करी। ये जो माइनस है ये है हमारा सेंटर पॉइंट। तो इस सीता की दूरी दिखाने के लिए हमने इसे माइनस किया। कुछ और उदाहरण से समझते हैं हम। इसी उदाहरण में हम देखते हैं कि ज़ीरो से पाँच कदम बाएं, बायां कौन सा हुआ? हमारा ये हाथ है, ठीक है। हम इस हाथ के दाईं तरफ ये हिस्सा हुआ और इस तरफ बायां हिस्सा हुआ। तो ज़ीरो से पाँच कदम बाएं क्या हुआ? एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच कदम बाएं क्या है? माइनस फाइव, यानी ये हो गया माइनस फाइव। और अगर हम कहें कि ज़ीरो से छः कदम दाएं, तो ज़ीरो से छः कदम दाएं क्या हुआ?
छः तो रहेगा, लेकिन ये प्लस सिक्स हो जाएगा क्योंकि ये धनात्मक दिशा हो जाएगी। तो ज़ीरो से दाहिनी तरफ की दिशा को धनात्मक दिशा कहते हैं और ज़ीरो से बाईं तरफ की दिशा को ऋणात्मक दिशा कहते हैं। ठीक है, अब ये तो दाएं और बाएं की बात हुई, लेकिन अब ऐसा भी हो सकता है ना कि हम ऊपर नीचे की बात करें या किसी दिशाओं की बात करें। तो पहले हम आपको दिखाते हैं कि ये ज़ीरो है और इसमें सीधी रेखा, ये प्लस ऊपर की तरफ plus one, plus two, plus three, plus four, plus five और नीचे की तरफ उतनी ही दूरी पे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five होता है। ठीक है, तो अगर हम सीढ़ियों की बात करें, अगर मान लीजिए एक बिल्डिंग है और कोई किसी एक फ्लोर पर खड़ा हुआ है, सबसे नीचे नहीं, बीच के किसी फ्लोर पर, वो उससे अगर ऊपर जा रहा है तो भूतल से, भूतल यानी कि जो जगह है, तल है, उससे चार सीढ़ियाँ ऊपर, तो क्या हो गया, एक दो तीन चार, तो ये क्या हुआ, प्लस फोर। और भूतल से तीन सीढ़ियाँ नीचे, तो भूतल ये था ज़ीरो पॉइंट, इससे तीन सीढ़ियाँ नीचे क्या हो गया, एक दो तीन, यानी कि ये क्या हो गया, माइनस थ्री। हम्म, अब ये तो ऊपर नीचे की बात हो गई, इसी में हम दिशाओं की भी बात कर सकते हैं। तो दिशा आपको मालूम है, आपने ज़रूर अपनी सोशल स्टडीज़ में पढ़ी होगी कि ईस्ट, इसके दूसरी तरफ वेस्ट, ऊपर की तरफ नॉर्थ और नीचे की तरफ साउथ, ये चार दिशाएं हैं हमारी, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो ऐसे ही हम पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण को भी ले सकते हैं। अगर हमने कहा चार मात्रक पूर्व, मात्रक का मतलब है ये जो किलोमीटर में है या जो भी नंबर लिखे हैं, मीटर किलोमीटर में जितना भी लिखा है वो, तो चार मात्रक पूर्व, पूर्व हमारा किधर है, इधर, तो क्या हो गया वन टू थ्री फोर, यानी कि प्लस फोर। और पांच मात्रक पश्चिम, पश्चिम इधर है, तो इसी जीरो पॉइंट से पांच मात्रक कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव। तो यहाँ क्या आ जाएगा, पांच मात्रक पश्चिम होगा, तो पश्चिम क्योंकि भूतल के बाईं तरफ आ गया इसलिए इसमें माइनस हो जाएगा। हम्म, भूतल से तीन सीढ़ियाँ नीचे जो था वो माइनस में हम उसे दिखाएंगे। ऐसे ही तीन मात्रक उत्तर का विपरीत, अब उत्तर किधर है, ऊपर, तो ऊपर प्लस में जाता है, तीन मात्रक उत्तर क्या हो गया, एक दो तीन, प्लस तीन, इसका विपरीत यानी इसका उल्टा, इसका विलोम, इसका उल्टा इसके नीचे होगा ना, तीन मात्रक उल्टा हो गया ये माइनस थ्री। ठीक है, तो ये अगर दिशाएं हों तो हम धनात्मक और ऋणात्मक संख्याओं को कैसे दिखाते हैं ये भी हमने आपको बताया, ऊपर नीचे हो तो कैसे दिखाते हैं। अब देखिए एक और चीज़ होती है जिसमें हम कहते हैं कि कोई हमने सामान लिया, लाभ हानि के रूप में भी हम प्लस में और माइनस में चीज़ों को दिखाते हैं। देखिए जैसे हमने यहाँ पर एक टेबल बनाई है, इसमें बिक्री की वस्तुएं हैं यानी बेची जाने वाली वस्तुएं हैं, उनको बेचने में कितना लाभ हो रहा है या हानि हो रही है हम ये दिखा रहे हैं। तो लाभ और हानि हम जब बोल रहे हैं तब तो हम बोल सकते हैं, पर अगर उसे हमें प्लस माइनस में लिखना है तो कैसे लिखेंगे। लाभ हमेशा प्लस में लिखा जाता है और हानि हमेशा माइनस में। तो सरसों के तेल में साढ़े तीन सौ रुपये का लाभ हुआ है तो हम इसे लिखेंगे तीन सौ पचास रुपये। प्लस लगाएं तो भी ठीक, प्लस लगाने वाली जो धनात्मक संख्याएँ होती हैं उनमें हम बिना कोई चिन्ह लगाए भी उसे धनात्मक ही मानते हैं। तो अगर हम इसे सिर्फ साढ़े तीन सौ लिखेंगे तभी भी ये धनात्मक ही माना जाएगा। काली मिर्च में देखिए लाभ नहीं है, हानि में दो सौ पच्चीस है, तो हम इसे हानि में लिखेंगे दो सौ पच्चीस रुपये। ठीक, ऐसी हल्दी में लाभ है तो ये हो जाएगा प्लस दो सौ पैंतालीस रुपये और आटे में हानि है तो ये हो जाएगा माइनस चार सौ पच्चीस रुपये। चावल की खरीद में लाभ हुआ है तो इसे हम लिखेंगे प्लस तीन सौ इक्कीस रुपये और तेल की खरीद में हमें हानि हुई है तो हम इसे लिखेंगे माइनस एक सौ बीस रुपये। तो अगर ज़ीरो बीच में है तो हमें धन संख्या लिखनी होंगी, वो ज़ीरो के दाईं तरफ या दाहिनी ओर होंगी और वो प्लस में होंगी। देखिए हमने इसे प्लस में नहीं लिखा है, इसका मतलब वो plus one plus two plus three ही है। और जबकि वन टू थ्री फोर ही चलता है ज़ीरो के बाईं ओर भी, मगर वो माइनस में हो जाता है। तो जब हम इस तरह से संख्याओं को लिखते हैं minus three minus two minus one zero one two three, तो इन सभी संख्याओं को पूर्णांक या INTEGERS कहते हैं। इसी तरह का एक उदाहरण हम आपको और देते हैं। अगर हम टेम्परेचर की बात करें कि हमारे देश के कुछ स्थानों पे जो तापमान है, कितनी गर्मी है कितनी सर्दी है, वो देखें तो कैसे उसे करेंगे। जैसे एक जगह है सियाचिन, वहाँ का अगर हम कहा जाए कि तापमान ज़ीरो डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस नीचे है, ज़ीरो को हम एक सेंटर वैल्यू मानते हैं, ठीक है, तो ज़ीरो से नीचे आ गया तो देखो ज़ीरो से नीचे में क्या होता है, हमेशा माइनस होता है, तो टेम्परेचर हो जाता है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। आपने हमेशा न्यूज़ में ऐसा देखा होगा कि किसी में माइनस में होता है टेम्परेचर, किसी में प्लस होता है। ज़ीरो को एक आ, सेंटर वैल्यू दे दी गई है कि ज़ीरो से ही हम हर जगह हर चीज़ को नापना शुरू करते हैं। कोई भी नाप जो होती है वो ज़ीरो से ही शुरू होती है, ज़ीरो से एक, एक से दो, दो से तीन, ठीक है। जैसे इलाहाबाद है ज़ीरो से तीस डिग्री सेल्सियस ऊपर, यानी कि ज़ीरो से ऊपर है, यानी कि वो पूर्व की दिशा, उत्तर की दिशा में हुआ, तो वो क्या हो जाएगा, प्लस थर्टी डिग्री सेल्सियस। ऐसे ही शिमला ज़ीरो से दस डिग्री सेल्सियस ऊपर तो प्लस टेन डिग्री सेल्सियस। दिल्ली में ज़ीरो से पैंतीस डिग्री सेल्सियस ऊपर तो plus thirty five degree Celsius और ज़ीरो से फाइव डिग्री सेल्सियस नीचे श्रीनगर में, तो श्रीनगर में जब नीचे हो गया तो वो हो गया माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस। उम्मीद करती हूँ आपको ये सब समझ में आया होगा। इसके आधार पर हम आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहे हैं जिन्हें अब आपको देखना है। देखिए ये आपका आज का असाइनमेंट है, आपका होमवर्क है। पहला प्रश्न है, निम्न पूर्णांकों के विपरीत पूर्णांक बताइए, यानी उनका उल्टा बताना है। अगर माइनस सिक्स है तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स, प्लस नाइन का माइनस नाइन, इसी तरह बाकी भी है माइनस इलेवन, प्लस ट्वेल्व और माइनस सेवनटीन।
प्रश्न नंबर दो है, निम्न को पूर्णांकों के रूप में लिखिए। तो शून्य से नीचे चार डिग्री सेल्सियस का तापमान मैंने अभी आपको लिख के दिखाया, बस आपको प्लस या माइनस में वैसे ही टेम्परेचर लिखना है। सात कदम पूर्व को क्या लिखेंगे? प्लस सेवन। हम्म, ऐसे ही three point two eight rupees की हानि क्या होगी? अट्ठारह मीटर पश्चिम का विस्थापन क्या होगा? विस्थापन का मतलब होता है अपनी जगह से चलना, किसी जगह पे रुके हैं उससे दूसरी तरफ को चलना, तो पश्चिम की दिशा में चलने को कितनी दूरी चली वो विस्थापन कहलाता है। समुद्र तल से एक हज़ार मीटर की ऊंचाई, तो ऊंचाई का उदाहरण भी मैंने आपको देकर बताया और ये भी बताया कि उसे कैसे लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा? प्लस थाउजेंड मीटर, ये उसकी ऊंचाई हो जाएगी। अगला प्रश्न है, निम्न के बीच के सभी पूर्णांक लिखिए, माइनस फाइव से प्लस फाइव तक। तो देखिए अभी मैंने आपको ये लिख के दिखाया था ना, जैसे minus three, minus two, minus one, तो आपको ये ऐसे ही लिखना है कि माइनस फाइव से प्लस फाइव तक लिखना था, तो आप यहाँ से शुरू करेंगे minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, इस तरह से आपको करना है। लास्ट वाला क्वेश्चन देखिए, माइनस एट से प्लस फोर तक, तो इसको भी आपको ऐसे ही लिखना है। ये आपका आज का गृह कार्य है, आपको इसे अपनी कॉपी में करना है। हम आपसे अगली कक्षा में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।